गुरू रूप खाल सभपन्थ जीयो वही गुरू जी का खल सा वही गुरू जी की फते हर तर्मन्दा, हर कौम्दा, हर मज्बदा थे आस उंदा है को जह थे आस जमीनी पदर थे जिस तरह गुरू पात्षा दे प्रकाशस्दान, शीद्ष थान ते होर जादकरा बड़े दुखना लकना पह रहा है कि जमीनी पदर ते निशानियां जो सन उ बेड़ी बेरे में नाड़ बाबावादी पेड़ चड़ गईया हून जो चड़ रहे हून वो सब मिटाईयां जा रहे हून जेस तरह जल्लेयां वाले बाग दियां गोड़ियां दियां जहां होर निशानियां नवे-90 त्रीकियां अनुसार संबालया जा रहा है पर सड़ी सरवचत आर्मिक संस्थाराइ उनीसोच्रासी दे हम ले दियां कुछे निशानियां मिटा देतीboys गहां हैं आगर आगर दे यां आगर कोजयां जितन दो रहा है कि ते भी किसे दी असली तरीखा नहीं रेंड देती हैं तांकि साड़ा को इतियास रही ना जाए एतों तक कि साड़ी सरवोज संस्था श्रोमनी गुर्द्वारा परबंद कमेटी होते भी सो परसेंट पंथ दो की तागतां दा कब जाओ चुका है मेरी सारी कौमनों बेंती है कि आओ आपाएं ते आसक तो औरते जमीनी तो औरते अपनियां जादगारा नों कैम रखन दी कोशिश करिए इस से कोशिश तह तो मेरी ये नमानी जी कोशिश है तां जो गुरू का आल तो लेके आपने पवित्तर पुर्बादियां असल तरीखा नों जरूर जाद रखन दा जतन कीता जावे तां जो साधियां और वालियां नसलां सही ते आसनाल जोड सकना गुरू प्यारयो आज जापां गुरू नानक देव जी पात्षा जी दे जीवन ते संखे पंची चात्मारंदा जतन करांगे के गुरू पात्षा जी ने साधे वास्ते की की कालना कालियां ते संसार्त नूं साचे दे चलन दा पदेश देता गुरु नानक देव जी महाराईदा प्रकाश 15 अपरायल 1478 इस्वीनू रायप वेदी तलवंडी होण ननकाना सहब जिला शेखुकुरा पाकस्तान विखे होया आप जीदे पिता कले आनदास जी माता सतकार जोग सिरिमती त्रिप्ता देवी जी पैन बेबे नानकी जी आप जीदे सुपतनी माता से लखणी जी ते दोस्पतर बाबा शिरी चांद जी ते बाबा लखमीदा ही सान संसार दे हलातान वेखे गुरु जी ने लुकाई नो वैमा परमाचों कड़न वासते चार संसार परसेद जातरावां कीती तीयां जिननानु चार उदासियां में क्या जानदा है। गुरु जी ने अपने साथी मर्दाना जी नू नाड लेके पहली उदासी सन 1497 तों सन 1510 इसवी तक पूर्भी पार्त वेच जेमें कुरुकशेतर, पाणीपत, दिल्ली हर द्वाराद परसेद हिंदूती इर्थां ते गए ते लोकानु वहिमा परमातों फोकिया रस्मा रितां विचों काड के ग्यान दा चारण दिखाया। दूसरी दासी वेच गुरु पाध्षाजी सन 1510 स्वीतों सन 1516 स्वीत तक दखनी पारतों होंदे होए बीकानेर, अजमेर, राजपुताना आते सिंगलादी पास स्थाना गए। गुरु पाध्षाजी ने कौडे राक्षिवर के मान्स खानेयानू मनुकता दा रस्ता विखाके लोक सिवा दे रस्ते दे तोर्या। तीसरी ज्यात्रा आप जी ने सन 1516 स्वीतों सन 1518 स्वीत तक उत्री पारतों होंदे होए आप जी जम्मु कश्मीर, सुमेर अते चीन आद थामांते गए। जिड़े लोक जा सादू संत संसार नो त्याग के पाहडानिया कुंद्रा मिच जाशिपे सान उन्ना नो ऐसास कराया के गरिस्त जीवन ही सबतों उच्चा जीवन है। अते उन्ना ने सिद्धा नाथा आते जोगियानों गरिस्त जीवन दी उच्चता दिरसाई। ये थे स्री गुरुन नानक देव जी ने शब्द गुरु सुर्थतन चे लाव चार दे हुए शब्द दे गुरु होन वाल सपाइश्ट संकेत देता। गुरु जी ते पाई मर्दार्ना जी ने चक्ती दासी सान पंद्रा सो ठारा इस वी तों सान प पश्चम वाल इसलामी देशाँ दी जातरा शुरू किती जेस वेच अफगानस्तान, अरब, एरान, एराका देशाँ नो पागलाए। इस दुरान आप जी ने वली कंदा रीदा हंकार तोड़िया जेते आजिकल गुर्दवारा पंजा साब असन अदाल पाकिस्तान वेके स शुबत है। इस जातरा वेच आप जी ने मक्य जाके लोकान उपर मातमा दे सर्ब व्यापक होंदा ग्यान करवाया। गुरू नानक देव जी महाराज ने पहली दासीतों बाद जिना सियाल कोट होंद पाकिस्तान वेच एक नमा नगर करतार पर वसाया। चौथी दासीतो बाद आप जी सन पंदरां सो बाई ईस्वीतों इसे नगरविखे रहना शुरू कीता। इस दोरान आप जी ने किर्ट करन नाम जपन ते वांड के शकन दे से दान दा उपधेश देता। ते आपनी किर्ट नसार आप खेती कर दे रहे। आप जी ने सरबात दे पलेदी विचारतार अनसार ना हम हिंदू ना मुसल्मान दा हुका देके सारे संसार नो एक अकाल पुर्खदी संतान दरसाया। अते जात पात, ऊच नीच, अमीर गरीब, माडा तकडा आद दा, वर्ग वांड दा खंडन करके सर्ब संजी वालता द उपदेश देता। पतर शब्दां वेच गुर्बाणी दी रचना कीती, जोके सहव सिरी गुरु गुर्ण सहव जी वेच सशोबत है। गुरु नानक देव जी ने पाई लेणा जीनू गुर्ग दी दे जोग पाके, उनना नू पाई लेणा जीतों गुरु अंगत देव जी बनाके आपनी ज जोद समा गए। वाहि गुरु जी का खलसा, वाहि गुरु जी की फतेह।